Hello students, welcome to Hindi class. Students, आज हम हिंदी का लेसन नंबर वन करेंगे। आपका लेसन नंबर वन देखेंगे सभी। सोने जैसे दिन है इसके। ये एक कविता है, ठीक है, ये एक बहुत ही सुंदर कविता है। सोने जैसे दिन है इसके। सोने जैसे दिन किसे कहा गया है? जो भारत देश है उसके बारे में बताया गया है और भारत देश के सौंदर्य के बारे में बताया गया, जो प्राकृतिक सौंदर्य है भारत देश का, उसके बारे में बताया गया इस कविता में। और भारत देश में बहुत सारी विशेषताएं हैं, उन्हीं विशेषताओं का यहाँ पर गुणगान किया गया। तो चलिए कविता को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट देखेंगे, छोटे मुंह से कैसे कह दूं इस भारत की बात रे, सोने जैसे दिन है इसके चांदी जैसी रात रे। तो इसमें बोला गया है कि जो भारत देश है उसके जो दिन हैं वो सोने जैसे हैं और उसकी जो रातें हैं वो चांदी जैसी हैं। कैसे सोने जैसे दिन हैं कि जैसे जब सूरज निकलता है, सूरज की रोशनी पूरे फैलती है, चारों ओर जब फैलती है तो सुनहरे रंग की रोशनी होती है। जैसे कि सोने का रंग भी सुनहरा होता है, गोल्डन होता है, तो सोने जैसा इसलिए दिनों को बोला गया क्योंकि सुनहरी जो सूरज की रोशनी है वो चारों तरफ फैलती है। और रात को चंद्रमा की लाइट जैसे कि चांदी जैसी होती है, चंद्रमा की लाइट चारों तरफ फैलती है तो उसे चांदी जैसी रातों को बोला गया, ठीक है। उजला मुकुट हिमालय इसका और नदियों की माला है। उजला मुकुट, भारत देश का जो मुकुट है, मीन्स भारत देश के टॉप पर, ऊपर, सबसे ऊपर हिमालय पर्वत है, वो एक मुकुट के समान लगते हैं। उजला क्यों बोला गया? सफेद रंग का। जैसे ऊपर अगर आप हिमालय पर्वत को देखते हो तो उसके ऊपर बर्फ पड़ी होती है, तो इसलिए उसको उजला मुकुट बोला गया। उजला मुकुट हिमालय इसका ओ नदियों की माला है। जो नदियां हैं वो माला की तरह दिखती हैं। पदबंधन करता है श्रद्धा से नील सिंधु मतवाला है। पदबंधन करना मीन्स भारत देश के पैरों का वंदन करना, भारत देश के पैरों का श्रद्धा से वंदन करना, ठीक है, उसकी पूजा करना। कौन करता है? नील सिंधु, नीला समुद्र मस्त होकर भारत देश के पैरों का वंदन करता है श्रद्धा से। अनुपम सुंदरता ने दी है सारे जग को मात रे। भारत देश की जो सुंदरता है वो बहुत ही अनुपम है, बहुत ही सुंदर है। भारत देश बहुत ही सुंदर है, सारे जग को मात दी है, मीन्स सारे संसार से अधिक सुंदरता हमारे भारत देश की है। एक बगीचा देश हमारा, फूल अनेकों खिले यहाँ। जो हमारा देश है वो एक बगीचे की तरह है और यहाँ पर बहुत सारे फूल खिले हुए हैं। कौन कौन से खिले हुए हैं? अलग अलग हैं रूप रंग पर सभी प्रेम से मिले यहाँ। यहाँ पर अलग अलग रूप रंग के लोग रहते हैं, ठीक है, अलग अलग रंगों के लोग रहते हैं, अलग अलग रूपों के लोग रहते हैं, अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, लेकिन सभी यहाँ पर प्रेम से मिलकर रहते हैं।
पतझड़ में भी मुस्काते हैं इस उपवन के पात्र। पतझड़, ठीक है, पतझड़ में भी मुस्काते हैं इस उपवन के पात्र। मीन्स ये जो भारत रूपी बगीचा है, इसके जो पत्ते हैं पतझड़ में भी मुस्काते हैं। मीन्स अगर भारत देश के लोगों के ऊपर कभी कोई मुसीबत भी आती है तो वो उसे भी आसानी से पार कर लेते हैं, उसमें भी मुस्काते रहते हैं, खुश रहते हैं। आगे देखेंगे, रंग बिरंगे पक्षी आकर गाते जागृति का गाना, ठीक है, नए उत्साह का, नए जोश का गाना गाते हैं रंग बिरंगे पक्षी। नहीं किसी का हृदय दुखाते, खाते मेहनत का खाना। यहाँ के जो लोग हैं वो कभी भी किसी का मन नहीं दुखाते, किसी का दिल नहीं दुखाते और मेहनत का खाते हैं, मीन्स मेहनत करके खाते हैं। नीले नभ से होती है नित अमृत की बरसात रे। जो नीला समुद्र है वहाँ पर अमृत की बरसात होती है। मीन्स जो बरसात होती है, जो बारिश होती है वो अमृत के समान है, क्योंकि इसी बारिश बारिश से जो हमारी वनस्पति है और जो हमारी फसलें हैं वो ग्रो करती हैं, वो बढ़ती हैं, इसलिए जो बरसात होती है वो अमृत के समान है। नेक्स्ट देखेंगे, सच्चाई का ये आराधक शांति प्रेम ही नारा है। जो हमारा भारत देश है वो सच्चाई के रास्ते पर चलने वाला है और शांति प्रेम ही इसका नारा है, ठीक है। मीन्स चारों तरफ शांति और प्रेम ही फैलाते हैं। हिंसा का काले फन वाला नाग इसी से हारा है, ठीक है। इसी से जो हिंसा है, हिंसा को किसके समान बताया गया? काले नाग के समान बताया गया। हिंसा होता है जो लड़ाई झगड़ा करना, हमें हिंसा नहीं करनी चाहिए। तो हिंसा का जो, हिंसा को काले नाग के समान बताया गया, तो इस हिंसा के नाग को किससे हराया है? सच्चाई, शांति और प्रेम से। इसके माथे लिखी हुई है खुशियों की सौगात रे। जो भारत देश है इसके माथे पर खुशियों की सौगात लिखी हुई है, मीन्स खुशियों का उपहार लिखा हुआ है, मीन्स यहाँ के लोग हमेशा ही खुश रहते हैं। तो इसी तरह से स्टूडेंट्स ये आपकी पोएम है। पोएम के बाद में आपने वर्ड मीनिंग पढ़ने हैं और मुहावरे करने हैं। इसके बाद हम करेंगे भाषा ज्ञान। भाषा ज्ञान में, भाषा ज्ञान करने से पहले ये है बहुविकल्पी प्रश्न एमसीक्यूज, इसे करेंगे। फर्स्ट वन है, कवि ने भारत का पदबंधन करने वाला किससे कहा है? The answer is Neel Sindhu को। कवि ने भारत का पदबंधन करने वाला नील सिंधु को कहा है। देन भारत रूपी उपवन के पात कैसे हैं? पतझड़ में भी मुस्काने वाले हैं, पतझड़ में भी मुस्काने वाले हैं। देन अमृत की बरसात कहाँ से होती है? अमृत की बरसात नीले नभ से होती है, नीले नभ से, आसमान से। देन नेक्स्ट वन, नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर एक कॉम्प्रीहेंशन दिया हुआ है, ठीक है, पोइम में से ही एक कॉम्प्रीहेंशन दिया हुआ है, इसे देखेंगे। दी गई पंक्तियों का ध्यानपूर्वक पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पंक्तियां यहाँ पर दी हुई हैं, पोइम दी हुई है, पोइम की कुछ लाइंस, तो कौन सी हैं? सच्चाई का ये आराधक शांति प्रेम ही नारा है, हिंसा का काले फन वाला नाग इसी से हारा है, इसके माथे लिखी हुई है खुशियों की सौगात रे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर्स लिखने हैं। फर्स्ट है, भारत में सच्चाई को किसके योग्य समझा गया है? तो आंसर आएगा आराधना करने के योग्य, आराधना करने के योग्य। Then next one, Bharat का नारा क्या है? शांति प्रेम। Then next question, काले फन वाला नाग किसे कहा गया है? आंसर is हिंसा को। Then next, Bharat के भाग्य में किस उपहार को पाना लिखा है? खुशियों के उपहार को। उसके बाद देखेंगे भाषा ज्ञान, फर्स्ट एक्सरसाइज, निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। पर्यायवाची शब्द करने से पहले आपको ये पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर देखेंगे इसका मीनिंग बताया गया है, लगभग समान अर्थ देने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जो समान अर्थ देते हों उसे हम क्या कहते हैं? पर्यायवाची। और इसे पर्यायवाची और समानार्थी शब्द भी कहते हैं, पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं और समानार्थी शब्द भी कहते हैं। तो यहाँ पर दो दो लिखेंगे। फर्स्ट वन है बगीचा, बाग, उपवन। सेकंड समुद्र, सागर, सिंधु। Then फूल, पुष्प, कुसुम, नभ, आकाश, गगन या आसमान भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट वन, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द क्या होते हैं? यहाँ देखेंगे, एक दूसरे का विपरीत अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। एक दूसरे का उल्टा अर्थ, विपरीत मीन्स उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द या विपरीत शब्द या विपरीत आर्थक शब्द कहते हैं। फर्स्ट है सुंदरता, असुंदरता, प्रेम, घृणा या नफरत, मेहनत, आलस्य, सच्चाई, झूठ। Then अनेक, एक, मुस्काते, उदास, अमृत, विष, हिंसा, अहिंसा। स्टूडेंट्स नेक्स्ट पेज देखेंगे। नेक्स्ट पेज पे है आपका निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा और क्रिया शब्दों को अलग-अलग करके लिखिए। ठीक है, यहाँ पर क्रिया शब्द भी दिए गए हैं और संज्ञा शब्द भी दिए गए हैं। तो हमने क्या करना है, संज्ञा और क्रिया को अलग-अलग करके लिखना है। यहाँ पर दो कॉलम्स बने हुए हैं। अब संज्ञा क्या होती है?
जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को बताते हैं उसे हम संज्ञा कहते हैं। और क्रिया, जिन शब्दों के द्वारा हमें किसी काम के करने या होने का पता चले उसे हम क्रिया कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए हैं, यहाँ पे दो कॉलम्स बने हैं, उसके अकॉर्डिंगली हमने इनको लिखना है। फर्स्ट है मुँह। मुँह क्या है? संज्ञा। देन खिलना क्रिया, आराधक संज्ञा, श्रद्धा संज्ञा, मुस्काना क्रिया, हारना क्रिया, मेहनत संज्ञा, खुशियाँ संज्ञा, दुखाना क्रिया, खाना क्रिया। ठीक है, अब संज्ञा शब्द कौन कौन से हैं? मोह, आराधक, श्रद्धा, मेहनत, खुशियाँ। देन क्रिया शब्द खिलना, मुस्काना, हारना, दुखाना, खाना। उसके बाद है नेक्स्ट एक्सरसाइज, है अथवा है लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। यहाँ पर है और है, एक के ऊपर बिंदी आई है। जिस शब्द के ऊपर है के ऊपर बिंदी आई है वो शब्द कहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं? वो बहुवचन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो फर्स्ट है, हमारे देश की रातें सोने जैसी हैं। बहुत सारी चीज़ों के बारे में हो रहा है, रातें तो हैं। माता जी ने मोती की माला पहन रखी है। यहाँ आकाश अमृत की वर्षा करता है। सभी फूल अलग अलग रंग के हैं। बहुत सारे फूलों की बात हो रही है इसलिए हैं। हमें भारतवासी होने पर गर्व है। उसके बाद स्टूडेंट्स आगे देखेंगे तद्भव और तत्सम। अब तद्भव और तत्सम पढ़ने से पहले यहाँ पर नीचे जो डेफिनेशन दी गई है उसे पढ़ेंगे। किसी भी भाषा से आए शब्द जब उसी रूप में प्रयोग किए जाते हैं तो वे तत्सम कहलाते हैं। जब किसी भी भाषा, जैसे हिंदी में बहुत सारे अलग अलग भाषाओं के शब्द आए हैं, जब वो एज इट इज़ उसी रूप में प्रयोग किए जाते हैं तो उसे हम तत्सम शब्द कहते हैं। जब उन शब्दों को कुछ परिवर्तन के साथ प्रयोग किया जाता है तो वे तद्भव कहलाते हैं। जैसे यहाँ पर देखेंगे तत्सम शब्द, जैसे अग्नि शब्द है, ये संस्कृत का शब्द है, हम अगर हम इसे एज इट इज़ यूज़ करते हैं हिंदी में तो ये तत्सम शब्द है। जब हम अग्नि को आग करके लिखते हैं, इसे चेंज करके आग लिखते हैं तो ये तद्भव शब्द हो गया। उसी तरह से जल तत्सम शब्द है और पानी तद्भव शब्द है। अब आपने यहाँ क्या करना है, यहाँ पर ये एक्सरसाइज दी गई है, यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं तद्भव और तत्सम। आपने ये लर्न करने हैं कि कौन से तद्भव हैं, कौन से तत्सम हैं। तो फर्स्ट देखिए उजला, उज्जवल, ठीक है, ये तद्भव है। उज, उजला का क्या है, तत्सम क्या है, उज्जवल। उसी तरह से पात का, पात तद्भव है, इसका तत्सम क्या है, पत्र, ठीक है। उसी तरह से तत्सम शब्द है स्वर्ण, इसका तद्भव है सोना। उसी तरह से तत्सम शब्द है नित्य और इसका तद्भव शब्द है नित्य, ठीक है। नित्य, नित्य का होता है रोज, कंटिन्यू, हमेशा, ठीक है, रोज, हमेशा, डेली, नित्य।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपने लर्न करना है। तद्भव शब्द हैं उज्जला, पात, सोना, नित्य और तत्सम है उज्जवल, पत्र, स्वर्ण, नित्य। ओके स्टूडेंट्स, इसी इसी के साथ में आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। Thank you so much and you have to learn all the exercises and word meaning also. Thank you students, God bless you all.